So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, अगर आप सैमसंग के डिवाइस यूज़ करते हैं एंड अब आप पब्लिक ऐप को यूज़ करना चाहते हैं और पब्लिक ऐप में आईडी आप लोग कैसे बनाएंगे फर्स्ट टाइम, ये हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। ओके, सो सिंपल हम यहाँ पे पब्लिक ऐप को डाउनलोड कर लेते हैं, ठीक है, इस तरीके से। Then download and install करने के बाद सिंपल हम इसको ओपन करेंगे। कुछ आपको इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा। एंड क्या क्या प्रोसेस रहती है यहाँ पे हम देख लेते हैं। तो आपको यहाँ आपको यहाँ पे तीन मेथड मिलते हैं आईडी बनाने के। पहला फेसबुक के ज़रिए कर सकते हैं, सेकंड आप गूगल के ज़रिए, या फिर आप ईमेल के ज़रिए से भी आप लोग साइन अप कर सकते हैं, ठीक है, साइन इन कर सकते हैं। सो यहाँ पे अगर बात करें, आपको जो मेथड बेटर लगे आप उसको यूज़ कर सकते हैं। लाइक हम यहाँ पे यूज़ करना चाहते हैं साइन इन विथ गूगल, ठीक है, सिंपल हम इस पर क्लिक करेंगे। आपको इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपका जो भी ईमेल आईडी रहेगा सिंपल आपको यहाँ पे शो करेगा, आप उस ईमेल आईडी पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ऑटोमेटिक ये रिडायरेक्ट कर देगा, देन आपका आईडी रेडी हो जाएगा, ठीक है। आपको यहाँ पे कोई भी पासवर्ड, कोई भी ईमेल आईडी ऐसा कुछ डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जो भी लॉगिन होगा ईमेल आईडी वही ये करेक्ट कर लेगा, ठीक है। सिंपल आप यह मेथड से पब्लिक ऐप में अकाउंट बना सकते हैं, अपना आईडी बना सकते हैं अपने सैमसंग के डिवाइस में। Okay, so topic is cover. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.